राजदानी राची के कुटवाली थाना शेत्र में अलबस्टा तोड़कर चार दुकान में चोरी हुई लगभग 13 लाख से 15 लाख की चोरी हुई है पेड़े दुकानदा से बाच्षित की हबारी समवादाता मुश्रिदाल अपने देखी गई ये रिपोर्ट राजदानी राची में चोरी के घटना थमने का नाम नहीं ले रहा है वहीं कुटवाली थाना शेत्र में चार दुकानों में चोरी हो गयी है बताया जा रहा है कि 15 लाख रुप्या की चोरी हुई है दुकंदार है दुकंदार से जानने की कोशिश करेंगे लगतार दुकान में चोरी हो रही है लेकिन जिला परसासंप के ओर से कुछ कर वाई नहीं हो रही है आख कि लगतार है उन्हीं लोगों से जानी के कोछिट करेंगे क्या हुआ अरे सर क्या पौले कल्सत पॉरसान परसान पहले लिए एक और कर दे पो लगता है कि आप लगतार आपके दुकान में चोरी और यह लगतार पुलिस के लगतार आपके दुकान में चोरी हुई और उसके बाद जो है जिला परसासन के और से क्या कुछ कहा गया है क्या कुछ आसवासन मिला है क्या देख रहे हैं देख देख रहे होने से नहीं होता है ना कुछ तो आगे को और भी होना चाहिए कुछ नहीं होता है कर दो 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 बार चोरी हो जा रहा है का दुकान में मगर आज तक परसासन एक भी चोर को नहीं पकड़ रहा है समझ में नहीं आ रहा है हो रहा है समझे भी जबकि व्याइपी रोड है इसको बीसा मुंडा राच्पत कहते हैं ऐसा जगह में समझे रात में पूरा लाइट भी नहीं जलता पूरा अंध्याला रहता है राच्पत कह मुख मंत्री उसके बाद इजीपी उसके बाद तमाम अला अधिकारी जो है रास्ता से जाता हमَ यहीं रास्ता में चोरी कितना बड़ा क्यों प्लत करकि दिधि का सब्तैक लिंग रहते हैं अगर परसासन पता नहीं सो जाता क्या होता है इसलिए एक भी नहीं दिखाई देता है अगर बोलतो रहें कि परसासन अगर जाग जाए तो हम लोग भी यह चूरी यह बंद हो जागर हम लोग को रात में आके यहां निगरानी नहीं करना पड़ेगा अब देखना हो कि हलाकि अब जीला परसासन के और से दुकं का निगरानी कर सकते हैं हाला कि पूरा दुकंदार है जो पूरा परशान है अब परशान से कब तक कोतवाली थाना परवारी या सुगदेव नगर थाना परवारी कब तक इन लोगों को राहत मिलती है या नहीं यह आने वाला समय ही बताएगा सायोगी परवीन के साथ